गुड मॉनिंग आज हम 3 फरबरी 2021 की करेंट है फिर डिसकस करेंगे अगर आप इस चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कीजिए प्रेस्टा बेल आइकन आज का first question है world wetland day किस दिन observe किया जाता है विश्व आद्र भूमी दिवस किस दिन मनाया जाता है और इसका सही आंसर है option B 2 February को 2 February को जो है world wetland day जो है वह celebrate किया जाता है इस बार की theme है wetland and water यह दिन इसलिए मनाया जाता है ताकि लोगों को जागरू करना जो भी importance है ecosystem में जो wetland होते है उनकी यहाँ UNESCO के according कुछ बात बोली गई है ठीक है यहाँ पर बोला गया है कि जो importance है wetland की वह source है मतलब जो wetland है वो हमारे source है fresh water के ठीक है encourage action to restore them and stop their loss और हमें उनका जो है जो loss हो restore करना चाहिए अगला question है भारत नयाय report 2020 में किस राज्य ने सीर्स इस्थान प्राप्त किया है और इसका सही answer है option A महरास्टा state has topped the India justice report यहाँ पर बात की जा रही है India justice report की जिसमें top किया है महरास्टा ने अगर हम जो large और mid-size state की बात करें तो महरास्टा ने top किया है अगर हम small state की बात करें तो top किया है तिर पुरान है ठीक है यह second edition है India in justice report का ठीक है इंडिया justice report का और यहाँ पर जो है वह justice के बारे में जो है वह information बताए गई है कि कौन से state के अंदर कितना justice है अगला question है किस मंत्राले ने आठवे भारत अंतराश्टिय रेश्य मेले का उदगाटन क किया है और इसका सही answer option c union textile ministry जो union textile minister जो है ठीक है उनके द्वारे इन्टरनाशनल सिल्क फेर टेक्स्टाइल मिनिस्टर कौन है श्रीमति इरानी ठीक है जिनके द्वारे इन्टरनाशनल सिल्क फेर का जो की virtual organize किया गया है इस फेर के अंदर जो है वहाँ इंडिया का बताए गया है कि इंडिया जो है वहाँ एक biggest silk fare है ठीक है और अगर हम बात करें तो हम second largest producer है इंडिया एक अकेली ऐसी country है वर्ल्ड में जो produce करती है ठीक है चार major variety silk की जैसे कि मैलबरी, इरी, तसर और मूगा अगला question जो है वह मतलब जो budget है ठीक है उसके बारे में कुछ questions है तो अब हम थोड़ा सब budget से related questions को discuss करेंगे पहला question है इसमें budget से related सरकार ने जो हमारा insurance sector जो होता है बीमा शेत्र में विदेशी प्रत्यक्ष निवेस जो FDI होती है ठीक है foreign direct investment जो बाहर से लोग आके जो invest करते हैं ठीक है FTI अगर इंडिया के अंदर किसी कंपनी में investment कर रहे हैं ठीक है उसकी सीमा को मौझूदा 49% से बढ़ा कर कितने प्रतिशत कर दिया है यहाँ पर बात की जा रही है कि जो अभी budget आया union budget उसमें foreign direct investment limit ठीक है अगर हम यहाँ पर एक चीज याद रखना कि किस sector की बा में 49% ही उनकी limit है कि वहाँ इतना ही maximum जो है वहाँ इतना पैसा लगा सकती है किसी भी company के 49% लेकिन अब उसकी limit जो है वो बढ़ा दी गई गया वह 74% तक जो है वह कोई भी company जो है वह invest कर सकती है finance minister निर्मला सीता रमन ठीक है जिनोंने increased कर दिया है foreign direct investment limit इंशुरेंस सेक्टर में 49% से अब 74% कर दिया है अगला question है यहाँ पर कि किस केंद्र शाशित प्रदेश राज्य में वतलब किस union territory और state में केंद्रिय बजट 2021 में सुलब उच सिक्षा के लिए एक केंद्रिय विश्य विध्याले इस्थापित करने का प्रस्ताव है यहाँ पर बात की जारे कि इस वार का जो बजट है वहाँ पर एक central university जो है higher education को पहुँच के लिए जो है वह एक proposal रखा गया है इस वार के बजट में तो यह जो central university है वह किस state के union territory में establish की जाएगी और इसका सही आंसर है option भी लद्दाक के अंदर जो है वह एक central university बनाई जाएगी higher education के लिए इसका प्रस्ताव रखा गया union budget 2021 में और उसके इलाबा भी अब जो है education से related जो भी बाते की गई है बजट में उनके बारे में भी थोड़ा सा जान लेते हैं ठीक है union budget 2021 जहां पर एक qualitative strengthening of 15,000 schools की बात की गई है ठीक है national education policies में उसी को यहाँ पर बढ़ावा दिया गया है जो हमारी national education policies आई थी ठीक है उसी के बारे में जो है कि जो schools को बढ़ावा देना है मजबूत करना है 15,000 schools को वहाँ पर ये बात रखी गई है आज के budget में next point ये भी बोला गया है कि 109 sanic schools जो है वह setup किये जाएंगे ठीक है वो किसकी मदश से होंगे वह NGO private schools और states की तरफ से यहाँ पर मैंने आपको बताए भी कि यहाँ पर एक proposal भी रखाएगा एक higher education मतलब एक central university बनेगी एक central university के कहाँ पर बनेगी वो लद्दाक में बनेगी उसके इलाबर यहाँ पर एक proposal रखाएगा कि higher education commission भी बनेगा इंडिया में किसका commission होगा वो education higher education के उपर एक commission भी बनेगा next question है उजवला योजना ने कितने परिवारों को लाब पहुंचाया है और इसका सही answer है 8 crore option D option D is the right answer उजवला scheme जो की benefited किया है उसने कितने householders को 8 crore परिवारों को उजवला scheme ठीक है जिसने 8 crore जो household है ठीक है उनको लाब पहुंचाया है जिसे अब और extend कर दिया है एक करोड और लोग को भी benefit पड़वायट करवाये जाएगा ऐसा budget में बोला गया है 2021 का जो budget है उसमें और के बाते की गई है अब हम यहाँ पर petroleum and natural gas related sectors में budget में क्या बाते र city gas distribution network को अगले 3 साल के अंदर जो है वह add किया जाएगा मतलब जो gas distribution network है जो gas provide की जाती है वह आने वाले 3 सालों के अंदर जो है वह 100 all districts में उसका connection प्रोवायट किया जाएगा जमू और कश्मीर में भी gas pipeline project जो है वह start किया जाएगा next point है कि एक independent gas transport system operator जो है वह setup किया जाएगा ठीक है आप यहाँ पर भी short में देख सकते हैं एक independent gas transporter system ठीक है operator to be setup जो सारी चीज़े operate करेगा एक gas pipeline project जो है वह union territory जमू कश्मीर में setup किया जाएगा और उजवला इसकीम के तैथ already 8 करोड लोगों को फायदा मिल चुका है और इसे अब extend कर दिया गया है एक करोड और लोग करने का प्रस्ताव रखा है यहाँ पर बात की जारी कि जो finance minister जो है उनके द्वारा कितना प्रपोजल जो है वह रखा गया है national research foundation के लिए ठीक है अगले 5 साल के अंदर जो research होगी ठीक है उसके लिए कितना पैसा दिया गया है कितना उटले रखा गया है और इसका सही आंसर ह option D 50,000 करोड जो है वह national research foundation के लिए अगले 5 साल के लिए दिया जाएगा अब यहाँ पर हम बात करेंगे और भी कुछ information ठीक है research के science के field में सबसे पहले तो finance minister ने प्रपोज किया कितना आउटले 50,000 करोड जो की 5 साल के लिए दिया जाएगा किसके लिए national research foundation के लिए इसके अल प्रवाइट किये गई है ठीक है एक नया initiative स्टार्ट किया गया है जो है national language translation mission इसमें क्या होगा जितनी भी हमारी major Indian languages है ठीक है उसमें जो है वह internet प्रवाइट किया जाएगा इस तरह से कुछ बात की गई है कि यहां पर बात की गई है कि नया initiative है जिसका नाम है national language translation mission has been proposed that we will digital the wealth of governance and policy related knowledge जितनी भी government की जो policy related जो भी knowledge होगी internet पर sorry मैंने कुछ वो बोल दिया internet पर ठीक है जितनी भी government की जो policies होगी internet पर वो सारी जो है major Indian languages में आपको provide की जोएंगी next है कि जो सिर्मती शीता रमन ठीक है जो हमारी finance minister है जो उनके द्वारा launch किया गया deep ocean mission ठीक है budget में और उस कितना है 4000 करोड national research foundation में 50,000 करोड कितने 5 साल के लिए 1500 करोड जो है वो किसलिए दिया गया है digital transaction और प्रमोट करना digital mode payment वेरा को digital transaction को बूस्ट करने के लिए और यहाँ पर एक initiative भी start किया गया जिसका नाम के national language translation mission यहाँ पर governance की जो wealth उसको पूरी तरह से digitalize करना जितनी भी government की policy related informations होगी या knowledge होगी वो internet पर जो major Indian languages है ठीक है उसमें provide करवाना लोगों को next यहाँ पर और भी बात की गई कि new space India Limited जो कि एक PSE होए public sector undertaking है जो कि department of space के तहित आती है ठीक है वो execute करेगी PSLV C551 CS51 ठीक है launch किया जाएगा ठीक है और इसके द्वारा जो है वह launch कौन से satellite की जो है वो ब्राजिल से जो है वहाँ launch की जाएगी इसके अलावा यहाँ पर और भी बात की गई है कि कि चार Indian astronauts ठीक है जिनको generic space flight aspects के तहर रशिया में इनको training provide करवाई जाएगी ठीक है गगनियान Mission के लिए जो कि December 2021 में launch होगा गगनियान Mission उसके लिए चार astronaut को जो training provide किया ज जाएगा next question यह है कि स्वास्त और स्वास्त और भलाई के लिए budget परिवय में कितना प्रतिशत ब्रद्दी हुई है यहाँ पर बात की जा रही है कि कि कितना percent increase हुआ है budget outlay health and well-being के लिए मतलब कि हम कह सकते हैं simple language में कि health sector के लिए कितना percent budget increase होकर आया है इस बार तो इसका सही answer के one thirty seven percent option c is the right answer one thirty seven percent जो है वह health के sector में जो budget है वह one thirty seven percent increase हुआ है ठीक है union budget 2021 ठीक है यहाँ पर बहुत बड़ा एक इंक्रीजमेंट देखा गया है ठीक है one thirty seven percent का कितना one thirty seven percent काफी इंप्रोडन डेटा है ठीक है ठीक है और यह सिर्फ अकेला एक health and well-being के लिए दिया गया है इसके लावा अगर health पर और कौन-कौन सी बात की गया है एक जल जीवन mission अर्वन स्टार्ट किया गया है ठीक है इस इसके इलावा यहाँ पर एक स्वक्ष भारत स्वस्थ भारत ठीक है यह भी एक initiative स्टार्ट किया गया है two point zero इसका मतलब वर्जन और यहाँ पर जो है वो allocate किया गया एक लाग 41,678 करोड रुपे ठीक है क्या है एक लाग 41,678 करोड जो है वहाँ स्वच भारत स्वस्थ भार ठीक है दो लाग स्वरी 2,217 करोड किसलिए दिया गया है यह क्लीन एयर के लिए दिया गया है एक स्क्रैपिंग पॉलिसी भी लाए गई है कि जितने भी पुराने वीकल्स हैं उनके लिए भी कि जितने भी उनके लिए एक fitness center जो है ठीक है ओटोमेटिट फिटनेस सेंटर ज वो टेस्ट किया जाएगा ठीक है और अगर कोई commercial विकल है तो उसकी जो fitness center पर अगर उसका जो fitness टेस्ट जो होगा वो 15 साल बात होगा अगला question है कि देश में है ठीक है मतलब country में पहले digital जन करना के लिए कितने रुपे आवंटित किये गई है यहां पर बात की जा रही है कि जो first digital census जो होगा country में ठीक है उसके लिए कितना allotment किया गया है और इसका सही आंसर है option B 3768 करोड जो है वहां first digital census के लिए दिया गया है यहां पर हम एक चीज और देख लेते हैं कुछ information budget के बारे में इस वार का जो budget है वो six plus पर है जैसे कि आप देख सकते है health and well-being physical and financial capital infrastructure inclusive development for aspirational India ठीक है invigorating human capital innovation and research and development minimum governance गवर्मेंट maximum governance ठीक है निर्मला सीतरमन जहां पर उन्होंने एक reforms रखा है जो six plus थे उसमें से budget पर उन्होंने जो reform किया है वो किया है minimum government और maximum governance पर यहां पर इन्होंने एक बाद और बोली है कि जो अभी census आने वाला है ठीक है जो कि पहला digital census होगा history में अब तक का जिसके लिए allocator उन्होंने कितना किया 3768 करोड तीन हजार 768 करोड रुपे दिये गए हैं किसलिए याद रखना census के लिए ठीक है और इन्होंने गुवा को भी जो है वो 300 करोड रुपे दिये हैं क्योंकि गुवा जो है वो अपनी diamond jubli year जो है वो celebrate क कर रहा है इसलिए कुछ important points भी हम देख लेते हैं जो इन questions अभी हमने discuss नहीं की है और उसके लावब भी budget में कहके बात है की गई है उसके बारे में देखते हैं government ने commit किया है कि वह 1.97 lakh करोड जो है लाग करोड जो है वह production linked initiative इस schemes जो चलाए गई है ठीक है जो भी production को बढ़ावा देने के लिए government अपनी तरफ से जो है ठीक है कुछ amount जो है वह कमपनियों को दे रहा है ताकि वहाँ production जो है products के वो बढ़ाएं और उन्हें export करने में भी म sectors के लिए यहाँ पर और बात की गई है कि साथ textile टेक्स्टाइल पार्क जो है वह launch के जाएंगे आने वाले तीन सालों में अगर हम देखो railway budget भी जो है वहाँ union budget के साथ यह बाता है तो railway budget के लिए कितना provide के अगया है आउटले वो है एक लाग दस अजार पच्छपन करोड य के लिए भी जैसे कि तमिल नाडू के लिए लगवा एक लाग करोड दिया गया है ठीक है के लाग के लिए दिया है उन्होंने 65,000 25,000 उन्होंने बेस्ट वंगाल के लिए यह सब जो है वह national highway के लिए है ठीक है 34,000 करोड जो है वह असम के लिए दिया है ठीक है और यहाँ प देख लेते हैं कि जो financial year 2021 का जो fiscal deficit fiscal deficit मतलब deficit क्या होता है fiscal deficit होता है कि जो भी जो income है ठीक है government की और total income of government ठीक है जो difference होता है और total expenditure deficit तब हो जाता है जब government का जो total expenditure जो खर्चा है government का वो जादा हो जाया और उतनी government की income नहीं होती है तो फिर क्या हो जाएगा deficit fiscal deficit तो मतलब वैसे भी आप कह सकते हूं कि जो difference होता है जितनी कमाई करी है ठीक है total जो भी income होगी government की वो और उसका difference गया total expenditure जितना खर्च करेगा और fiscal deficit कब हो जाता है जादा कब बढ़ जाता है जब expenditure जो खर्चा हो जादा हो जाए जितनी income होगी है उससे काफी जादा तो यहाँ पर बात की गई है कि GDP का कितना fiscal deficits रहेगा 2021 में 9.5% जिपकि 2022 में यहाँ पर बात की गई है तो वो बोलाए कि GDP का 6.8% रहेगा ठीक है और यहाँ पर यह कुछ बताए गया है कि जिन लोगों की age 75 years से जादा है ठीक है उनके लिए जो income tax filing जो है वो खतम कर दी गई है और to extend eligibility for startup ठीक है claim tax holiday उन्हें एक साल तक जो है वो कोई भी टेक्स जो है वो देना नहीं पड़ेगा जो start-ups है उनके लिए यह eligibility है और आप सब लिए questions भी है ठीक है भारत का पहला gender park किस राज में launch किया जाएगा आप इनके answers जो है वो comment box में दीजिए next questions है आपके लिए एक फटवरी के revisions questions है मत्तुआ community ठीक है क्या यह तमिलनाडू से related है next question है कि निति आयोग क्या उसने launch किया mega investment textile park ठीक है मित्राई scheme ठीक है next है उत्तरपदेश ने जीताई के national award for best electoral practice 2020 का next question है इस रो जो है for launch करेगा industry शक्ति सैट सैटलाइट ठीक है जिसे तयार किया गया college students के द्वारा आप इनके answers टो है वो comment box में true and false की form में दीजिए thank you so much